कोरोना की कोहराम से बेहाल हुई दिली की तस्वीर अब सुधर रही है एक और कोरोना संक्रमितों की संख्या में गिरावत आई है तो दूसरी और अस्पतालों में अब मरीजों को बेट्स के लिए जद्दो जहद नहीं करनी पड़ रही है पहले जहां कोरोना मरीजों को दिली में ओक्सिजन से लेकर अस्पतालों में बेड और आईसीओं में जगहे तक नहीं मिल रही थी वहीं अब दिली में मरीजों को इलाज कराने में हो रही परेशानी खत्म होती दिख रही है मुखे मंतरी अर्वेंद केश्रिवाल ने भी अपनी प्रेस कॉन्फरेंस में कहा कि दिल्ली के हालात अब पहले से बहतर हो रहे हैं हाला कि जिन मरीजों की हालत गंभीर है उनकी चिंता को जुटलाया नहीं जा सकता माहौल में आपको एक सुखद खबर देना चाहता हूँ पिछले 24 घंटों में करोना के दिल्ली में 10 हजार से कम केस आए हैं पिछले 24 घंटों में लगबग 8.500 केस आए हैं दिल्ली में पिछले कई दिनों से दिल्ली में बहुत ज़्यादा केस आ रहे थे 20 अपरेल को तो 28 हजार से भी ज़्यादा केस आए थे आज 8.500 केस आए हैं कई दिनों में पहली बार 10.000 के नीचे केस आए हैं दिल्ली में संक्रमन दर भी काफी कम हो गई है पिछले 24 घंटों में संक्रमन दर केवल 12 प्रतिशत रह गई है अस्पतालों में भरती लोगों की संक्रमन भी अब काफी कम हो गई है पिछले 10 दिनों में दिल्ली के अस्पतालों में करोना के 3,000 से ज़्यादा मरीज कम हो गई है यहां कि तीन हजार बेड खाली हो गई है और अब अस्पतालों में बेड मिलने में परिशानी नहीं हो रही है हाला कि एक बात देखने में आई है कि ICU के बेड अभी भी भरे हुआ है इसका मतलब सीरियस मरीजों की संख्या अभी ज्यादा कम नहीं हुई है दिल्ली में पिछले हर बीत रहे दिन के साथ कोरोना पॉजिटिव मामलों में कमी आ रही है 13 मई को ये आंकड़ा 10,000 की करीब पहुँचा था तो 14 मई को ये घट कर 8,000 की करीब पहुँच गया पॉजिटिविटी दर भी लगभग 12 के करीब पहुँच गई है ये संकेथ हैं कि दिल्ली की स्थिती में सुधार है दिल्ली ने अप्रेल के महीने में कोरोना से हुई तबाही का ऐसा खौफ़नाक मंजर देखा था जिसे भुलाया नहीं जा सकता लेकिन अब धीरे धीरे दिल्ली में कोरोना तक हर ठमने लगा है और इसी के साथ उम्मीद जगी है कि अब हालात बेहतर ही होंगे ब्यूरो रिपोर्ट दिल्ली तक